हेलो दोस्तों, कैसे हो? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। तो मेरा दोपहर का टाइम हो रहा है अभी इस टाइम पे और आज मेरा ब्लॉग स्टार्ट हुआ दोपहर से। तो मैं आज ना कुछ Terrace garden की कुछ साफ़ सफाई कर रही थी और सोचा कि <clears throat> चलो एक वीडियो ही आप लोग के साथ में शेयर करती हूँ इसका। तो मैं आज एक पॉट बनाने की सोच रही थी, काफ़ी दिनों से सोच रही थी और ना आ, बना ही नहीं पा रही थी, बना ही नहीं पा रही थी, या तो फिर कभी बारिश हो जा रही थी तो वो सूखने का भी उसे टाइम चाहिए, तो इसलिए मैं बना नहीं पा रही थी। लेकिन आज मैंने सोचा कि धूप निकली हुई है और अब आ, मतलब धूप का टाइम आ ही गया है, ज़्यादा बारिश नहीं होगी। हाँ, कल बहुत ज़ोरों की बारिश हुई है हमारे यहाँ, तो कल भी सोच रही थी बनाने की, अच्छा मैंने नहीं बनाया, नहीं तो मेरा सारा पॉट ख़राब हो जाता। तो आज बना रही हूँ तो सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ और थोड़ी टेरेस की सफाई भी करूँगी, क्योंकि अब फेस्टिवल स्टार्ट हो रहे हैं तो उसके पहले ना थोड़ी बहुत साफ़ सफाई हो जाती तो ठीक रहता, मतलब हम पे ज़्यादा लोड नहीं आ पाता है। और देखिए कितनी सुंदर तितली जा, जा रही है, तो बिल्कुल एकदम ना मेरे आंखों के पास आ रही थी वो। यहाँ पे काफ़ी सारी तितलियाँ घूमती रहती हैं और मैं ना कई बार उन्हें आ, मतलब शूट ही नहीं कर पाती, मोबाइल मेरा नीचे होता है, कैमरा नीचे रखा होता है, तो मैं जाके उतनी देर में तो वो भाग ही जाती हैं। तो बहुत सारी घूमती रहती हैं। कल परसों भी बहुत तीन चार घूम रही थी कल परसों तो। तो मैं आज एक पॉट बना रही हूँ और सिंपल सा पॉट बना रही हूँ। ज़्यादातर लोगों को वो बनाते आता है, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और थोड़ी बहुत साफ़ सफाई, हाँ मैंने कुछ आ, मेरी जो ऑयल की केन थी ना उन्हें भी मैंने काटा हुआ है फिर से और उसमें एक कलर कर दिया है। उसमें कोई भी पेंटिंग वगैरह नहीं कर रही हूँ, उसे सिंपल मैं ऐसे ही लगा दूंगी हैंगिंग, क्योंकि जो हैंगिंग मतलब जो प्लांट होते हैं ना उनके कारण वो वैसे ही हमारा पॉट पूरा ढक जाता है, तो उसमें ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ यदि हम बिना उसको आ, कलर करे भी यदि रख देंगे ना तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हाँ फिर भी मैंने कलर पड़े हुए थे तो मैंने एक कलर उसमें कर लिया है। तो चलिए वो भी दिखाती हूँ, साथ ही जो पॉट बना रही हूँ वो भी दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने ऐसे ना अपनी एक कैन को सारी काट लिया है इन्हें और बस इनमें ये वाला कलर कर दिया है। बाकी ये येलो कलर में ही थी ये सारी कैन, तो इसमें यही कलर मैंने इस टाइप का कलर ही रखा हुआ था तो यही कर दिया है। और बस इसमें मिट्टी भर के हमें पॉट कोई भी प्लांट लगाना है तो बढ़िया से वो फैल जाएंगे और कुछ डिज़ाइन वगैरह कुछ पेंटिंग करने की ज़रूरत नहीं है इसमें। तो ऐसे ही कुछ मैंने और भी इस तरह से काट के रखे थे और इसमें ये प्लांट, इसमें मेरा एक प्लांट लगा हुआ है, बाकी ये खाली है और एक में और लगा हुआ है, एक में ये वाला लगा हुआ है। तो बस ये दो प्लांट में मतलब प्लांटर में मैंने ये प्लांट लगाए हुए हैं, बाकी सारे खाली हैं, तो सबको भरना है अभी। और चलिए अब बनाते हैं, पॉट की तैयारी कर लेते हैं।
तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ सीमेंट, जो घरों के काम में हम लोग लेते हैं ना, वो वाली मैं सीमेंट ले रही हूँ, ग्रे वाली। और मैंने यहाँ पे एक ये पेंट का ही जो मेरा एक रखा हुआ था डब्बा, तो वो मैं इसका यूज़ कर रही हूँ। तो एक टीन वाला भी था, लेकिन वो अभी ना उसका जो उसमें उसका ढक्कन है वो खुल नहीं रहा, तो मैं ये प्लास्टिक वाला इसका यूज़ कर रही हूँ। मैंने ग्लव्स पहन लिए हैं और एक ग्लव्स तो पहनते पहनते ही मेरा वो सारा ख़राब हो गया, फट गया। तो यहाँ पे मैंने लिए एक टी शर्ट, पुरानी टी शर्ट थी बेटे की, उसको मैंने काट लिया है। थोड़ी सी बड़ी है वो, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है। यदि हम बड़ी ना लेना चाहें ना, थोड़ी छोटी भी ले सकते हैं। ये थोड़ी सी मुझे बड़ी हो रही थी तो मैंने उसको मोड़ के अंदर ही मतलब आ, कर दिया है। और सीमेंट लिया है, सीमेंट को हम घोल बनाएंगे सीमेंट का, और बस इसमें लगाना है। जैसे कि हम लोग बनाते हैं कपड़े के जो हमारे आजकल प्लांटर चल रहे हैं ना, बस वैसे ही मैं बना रही हूँ, लेकिन बस मैं इसे एक दूसरे पॉट में लगा रही हूँ। बना बनाया हमारे पास पॉट है तो बस उसी में मैं ऊपर इसे लगाऊंगी और बनने के बाद आपको समझ में आएगा कि ये किस तरह का लग रहा है। अभी तो बिल्कुल सिंपल लग रहा है और सभी लोग आराम से बना सकते हैं। वाइट सीमेंट से भी हम इसे बना सकते हैं, साथ ही ग्रे वाली से। लेकिन मैं ग्रे वाली से इसलिए बना रही हूँ क्योंकि मुझे जो थोड़ा रस्टिक टच जो चाहिए था उसके लिए मैं ये ग्रे कलर की मैं सीमेंट का यूज़ कर रही हूँ। और बहुत ही आसान है इसे बनाना। कोई भी छोटे वाले मतलब हमारे पास यदि डब्बे हैं प्लास्टिक के, तो हम उसमें भी आराम से इन्हें बना सकते हैं। बड़े वाले मतलब बहुत ही सुंदर लगता है इसे बना के। तो आप लोग ज़रूर एक बार इसे ट्राई करिएगा, बनाइएगा। यदि आपको इस तरह से प्लांटर वगैरह बनाने का शौक़ है ना, तो आप ज़रूर इसे बना के देखिएगा। और इस तरह के प्लांटर हम लोग यदि मार्केट में लेते हैं ना तो बहुत ही महंगे मिल रहे हैं वो आजकल, तो हम ऐसे घर में भी बना के ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं वही बनाने की कोशिश कर रही हूँ। और देखिए ये मैंने टी शर्ट को बस ये हमें इसे घोलना है और इस घोल में हम इसे डाल देंगे। यदि थोड़ा बहुत कहीं रह भी गया है, पूरे कपड़े में हमारा नहीं लग पाया है यदि ये सीमेंट, तो कोई बात नहीं, हमें ऊपर से और लगाना है। तो यहाँ पे ना हम थोड़ा सा या तो जैसे टॉवल वगैरह होती हैं जो थोड़ी मोटी, वो ले सकते हैं, या डबल कपड़े का भी यदि यूज़ करना है तो वो भी कर सकते हैं। तो ये टी शर्ट अच्छी खासी मोटी थी तो मैंने फिर इसी का यूज़ किया है। पतला पतला नहीं लेना क्योंकि हमें थोड़ा सा मोटा जैसा उसे बनाना है, एकदम पतला कपड़ा नहीं लेना है हमें। तो कॉटन में हो तो और अच्छी बात है। तो बस मैं इसे ऐसे लगा के और उसके बाद हम इसे पॉट में लगाएंगे। तो बस अब हम इस पॉट को पूरा इस कपड़े से कवर करेंगे। और ये थोड़ा सा चौड़ा है मतलब मेरा कपड़ा, तो मैं इसे मोड़ लूँगी, नीचे से मोड़ लूँगी। और कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, मतलब ऊंचा नीचा भी यदि ये दिखे तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हमें कुछ इसी तरीके का ये पॉट बनाना है। तो इसलिए मैंने इसे मोड़ दिया। बड़ा था ये, मैंने नाप लिया था, फिर मैंने इसे उतना ही रहने दिया। और शुरू में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है मगर वो आसानी से हो जाता है हमसे। दो लोग हैं तो और भी अच्छे से बन जाएगा, लेकिन अकेले भी यदि हमें ना तो बहुत आराम से हो जाएगा, कोई ज़्यादा परेशानी नहीं होती है। तो मैंने अकेले ही ये किया है, बनाया है।
और ऐसे इसको लगाना है, पूरा एक बार अच्छे से लग जाएगा तो हमें फिर सीमेंट को घोलकर और ऊपर ऊपर ना इसमें पूरा लगाना है। रस्टिक लुक हमें देना है, कहीं से ऊंचा कहीं से नीचा, इस तरीके का पॉट बनाना है। एकदम प्लेन बिल्कुल चिकना हमें नहीं करना है, इसीलिए मैंने ना इसे ऐसा रहने दिया है कि कहीं से ऊंचा नीचा हमें ये लगेगा। फिर इसमें जब हम कलर करेंगे तो वो भी काफ़ी अच्छा आएगा। तो बहुत ही बढ़िया ये हमारा पॉट बन के तैयार होगा। और मैं और भी आप लोगों के साथ ना शेयर करूँगी, जब जब बनाऊँगी तो मैं और भी शेयर करूँगी। और मैंने काफ़ी सारे मैंने और भी पॉट बनाए हुए हैं इसके पहले भी, तो वो कुछ आप लोगों के साथ मैंने शेयर नहीं किया है। उस टाइम पे मैं ये वीडियोस नहीं बनाती थी ना, तो तब के मैंने वो पॉट बनाए हुए हैं। करीब मेरे चार पाँच साल पुराने भी मेरे पॉट रखे हुए हैं, दो दो तीन पॉट तो मेरे ऐसे ही हैं, वो मैंने वाइट सीमेंट से बनाए हैं, बनाए हुए हैं। और अभी एक में मेरा कुछ लगा हुआ है प्लांट, एक में नहीं लगा है, तो उन दोनों को भी मैं कुछ सोच रही हूँ इस बार कुछ थोड़ा सा मैं डेकोरेट करूँगी और फिर आप लोगों को दिखाऊँगी वो भी। बहुत सिंपल है ये पॉट बनाना और घर में बैठे-बैठे हमें कभी-कभी ऐसा समझ नहीं आता ना क्या काम करें, तो कुछ ऐसा हम कर सकते हैं। और घर पर ही इतने जो महंगे-महंगे हमारे आजकल बाज़ार में सामान आ रहे हैं, तो हम कुछ तो घर में भी ऐसे बना सकते हैं। बस अब मैं थोड़ी सी सीमेंट और लूँगी और उसे मैं गीला करके और फिर से मुझे इसके ऊपर लगाना है। और हाँ, मैं आपसे एक बात कहना तो भूल ही गई कि यदि आप पहली बार मेरे चैनल पर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो यदि आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो। एंड आप लोग मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, मैं वहाँ पर भी बहुत सारी रील्स वीडियोस डालती रहती हूँ, तो आप लोग मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए यदि आप लोग इंस्टाग्राम में एक्टिव हैं तो। तो देखिए मेरा बातों बातों में ही मेरा पॉट बन के तैयार होते जा रहा है और अभी हमें ना इसे सूखने भी देना है हमें। तो जब ये सूख जाएगा अच्छे से, और देखिए वो पीछे से निकल रहा है नहीं, लेकिन वो ठीक हो जाएगा। मैं उसे ठीक से अच्छे से जमा के कहीं रखूँगी ताकि वो सूखे और बिल्कुल निकले ना। तो एक दो बार थोड़ी सी परेशानी होती है, मगर आराम से हमसे बन जाता है ये। तो चलिए अब सूखने के बाद मैं आपको इसे दिखाती हूँ कि ये कैसा बन के तैयार हुआ है। और इसे कहीं अच्छे से धूप में रखना है ताकि ये अच्छे तरीके से पूरी तरीके से सूख जाए।